Hello friends, welcome back to my YouTube channel super stitching. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बैक नेक पे बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बताने वाली हूँ। तो इसके लिए देखिए मैंने एक मेन फैब्रिक ली है और एक अस्तर का। तो सबसे पहले हम अस्तर पर कटिंग करेंगे। तो ये देखिए मैंने अस्तर को दो फोल्ड करके रख दिया है और यहाँ हमारी तैयार लेंथ होगी 14 इंच। तो 1 इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए, तो 15 इंच पे निशान लगा देंगे। आप अपने अकॉर्डिंग जितना हो निशान लगा दें। और यहाँ देखिए निशान को सीधा कर लेंगे। अब हम शोल्डर्स का निशान लगाएंगे। तो शोल्डर है 6 इंच, तो यहाँ देखिए 6 इंच पर निशान लगा देंगे। और यहाँ आर्म होल है 6 इंच, तो 6 इंच पर निशान लगा के निशान को सीधा कर लेंगे। ऐसे भी निशान को सीधा कर लेंगे। और आर्म होल का शेप देने के लिए अब यहाँ से देखिए 1.5 इंच पे निशान लगा के आर्म होल का राउंड शेप दे देंगे। यहाँ ऐसे देखिए, तो यहाँ पे ऐसे राउंड शेप दे देंगे आर्म होल के लिए। तो अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो चेस्ट है 38 इंच, तो 38 इंच का चौथा हिस्सा हुआ 9.5 इंच, तो 9.5 इंच पे निशान लगा देंगे चेस्ट के लिए। अब कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर है 32 इंच, तो 32 इंच का चौथा हिस्सा हुआ 8 इंच, तो 8 इंच पर निशान लगा के और 1 इंच एक्स्ट्रा लेंगे डॉट के लिए और दो इंच लेंगे मार्जिन के लिए। और यहाँ से भी 2 इंच चेस्ट के निशान से भी 2 इंच मार्जिन लेके निशान को सीधा कर लेंगे। और यहाँ देखिए अब हम गले की चौड़ाई नापेंगे। तो गले की चौड़ाई है 3 इंच और यहाँ गले की लंबाई 10.5 इंच पर निशान लगा देंगे। और यहाँ देखिए यहाँ से 3.5 इंच पर निशान लगा के निशान को सीधा कर लेंगे, दोनों निशान को मिला देंगे। अब यहाँ देखिए गले की डिज़ाइन बनाएंगे यहाँ से। तो ये देखिए अब यहाँ से देखिए 3 इंच पे एक निशान लगा देंगे और यहाँ से राउंड शेप दे देंगे। ये देखिए ऐसे राउंड शेप दे देंगे। और फिर यहाँ से गले का डिज़ाइन बनाएंगे, जैसा आप देख रहे हैं सेम उसी तरह आप एक दो बार बनाएंगे तो बन जाएगा। ये देखिए अब यहाँ से आपको हल्का सा ऊपर की तरफ ला के डिज़ाइन बना लेना है और यहाँ नीचे से राउंड शेप देते हुए नीचे लाइन मिला देना है। तो ये देखिए नेक बन गया है। अब हम इसकी कटिंग भी कर लेंगे। तो ये देखिए दोनों साइड से आपको डिज़ाइन ये बना लेना है, डार्क कर लेना है निशान को। यानी पहले हम इसे कट नहीं करेंगे, डायरेक्ट मेन फैब्रिक पे कट करेंगे। इसे स्टिच करके ही कट करना है। तब हम इसे देखिए मेन फैब्रिक पे कट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने मेन फैब्रिक पे भी कट कर दिया है। तो अब देखिए हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो ये देखिए जो हम लोग निशान लगाए थे सेम उसी निशान पे सिलाई लगाते जाएंगे। आपको भी नेक को कटिंग नहीं करना था, जब स्टिच हो जाएगा तभी नेक की कटिंग करेंगे हम लोग। तो यहाँ देखिए ऐसे सेम निशान पे ऐसे सिलाई लगाते जाएंगे, इससे हमारी नेक की फिनिशिंग अच्छी आती है। और ये देखिए अब हम इसे हाफ हाफ इंच का मार्जिन देते हुए कट कर लेंगे। ये देखिए इसे कट कर लेना है हाफ हाफ इंच का मार्जिन देते हुए। ये देखिए सेम उसी तरह कट कर देना है और फिर बीच में भी कट लगा देना है। इससे गले की अच्छी फिनिशिंग आती है और अच्छे से फोल्ड भी हो जाता है। तो ये देखिए चारों तरफ से गले में आपको भी कट लगा देना है। तो यहाँ देखिए अब इसे हम पलट देंगे एंड देखिए और जो नोक था उसे अच्छे से कैंची के सहायता से निकाल देंगे। ये देखिए, तो ये देखिए मैंने पलट दिया है अच्छे से एकदम। यहाँ से आपको अच्छे से, तो ये देखिए मैंने प्रेस भी कर दिया है, इससे अच्छे से परफेक्ट गला बनता है। यहाँ देखिए गले का डिज़ाइन बन गया है। अब इसको हम चारों तरफ से सिलाई लगा देंगे गले पे। ये देखिए चारों तरफ से सिलाई लगा देनी है। अब इसके बाद मेन फैब्रिक को और अस्तर के भी फैब्रिक को एक में ज्वाइंट कर देना है, चारों तरफ से ऐसे भी सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने चारों तरफ से सिलाई लगा दी है। अब देखिए अब डाट का निशान लगाएंगे। तो यहाँ मैं 5.5 इंच पर डाट का निशान लगाऊंगी। ये देखिए 5.5 इंच पर निशान लगा के इसे इस तरह से भी 4 इंच पर निशान लगा के ऐसे मार्क कर लेना है दोनों तरफ और सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए डाट भी मैंने लगा दिया और यहाँ नीचे कमर पट्टी भी लगा के ज्वाइन कर देना है। तो ये देखिए डाट भी और कमर पट्टी भी लग गई है। अब हम गले की डिज़ाइन बनाएंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने एक लंबी पट्टी काटी है जो 3 इंच की इसकी चौड़ाई है और 3 इंच इसकी लंबाई भी रहेगी। तो ऐसे 3 इंच पर मार्क करके कट कर लेना है। ये देखिए 3 इंच इसकी चौड़ाई भी है, 3 इंच इसकी लंबाई भी है। तो सेम उसी तरह आपको ऐसे कट कर लेना है। तो ये देखिए मैंने बहुत सारे ये ऐसे कट कर लिया है। अब हम इसका डिज़ाइन बनाएंगे नेक पर बनाने के लिए। तो ये देखिए ऐसे फोल्ड करना है आपको, फिर ऐसे फोल्ड करना है, यानी ट्रायंगल शेप को देना है। तो ये देखिए अब इस साइड से ऐसे फोल्ड कर देना है, फिर इधर से भी ऐसे फोल्ड कर देना है। तो ये हमारा डिज़ाइन बन के तैयार हो जाता है। अब इसके ऊपर आपको सिलाई लगा देनी है।
आप डायरेक्ट नेक के डिज़ाइन पे रख के भी डिज़ाइन बना सकते हैं, बट पहले से बना के करेंगे तो और अच्छे से फिनिशिंग आती है। तो यहाँ देखिए सेम फ्रेंड ऐसे आप देखिए एक दो बार, फिर अच्छे से आप बना लेंगे। तो सेम उसी तरह देखिए सिलाई लगाते जाएंगे। ऐसे ट्रायंगल शेप में बना के आपको दोनों साइड से हल्का हल्का मोड़ देना है, तो ये डिज़ाइन बन जाता है। ये देखिए सेम इसी तरह आपको सभी जितने भी हैं कटिंग किए हैं उसे बना लेना है, और कम पड़े तो उसे और ज़्यादा आप कट करके बना सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, जितना नेक के विड्थ के अनुसार। तो देखिए मैंने इतने सारे बना दिए हैं। अब हम इसे ज्वाइंट करेंगे। ये देखिए सेम इसी तरह आपको रख के इस पर ऐसे, ये देखिए ऐसे ज्वाइंट करते जाना है, और ध्यान रहे आपको एक बराबर से ज्वाइंट करते जाना है उस पर रख के। ये देखिए पूरा ज्वाइंट कर देना है इस पर। और फ्रेंड्स अगर आपको समझ में ना आया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने ये ज्वाइन कर दिया है। ये डिज़ाइन देखिए कितना अच्छा लगता है। अब ऊपर से और फिनिशिंग देने के लिए इस पर लेस लगा देंगे। तो ये देखिए मैं इस नेक, पूरे नेक पर ये लेस लगा दूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, और डिज़ाइन के ऊपर भी लेस लगा देना है, इसे फिनिशिंग अच्छी आती है। तो अगर आप चाहते हैं ये पूरे नेक में बनाना डिज़ाइन तो पूरे नेक में भी बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ये नेक बना दिया है। अब यहाँ देखिए यहाँ लटकन लगाना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने ये लटकन फैब्रिक फ्लावर तैयार किया है। इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उसे चेकआउट कर लीजिएगा। मैं ये कैसे बनाई हूँ उसका लिंक मैं दे दूँगी। तो यहाँ देखिए ये इसे मैं यहाँ पर इसे ज्वाइंट कर दूँगी। और फ्रेंड्स इसका वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप उसे ज़रूर चेकआउट करिएगा। तो ये डिज़ाइन आप सूट में भी बना सकते हैं, और ये जो लटकन है ये काफ़ी खूबसूरत लुक देता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये मेरा तैयार हो गया है। अब ये जो डिज़ाइन है इसे और अच्छा लुक देने के लिए यहाँ पे हम मोती लगा देंगे। अगर आप नहीं लगाना चाहते हैं तो भी नहीं लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर छोटी वाली मोती जो है वहाँ पर लगा दूँगी। तो ये काफ़ी अच्छा लुक देता है एकदम। ये डिज़ाइन आप पूरा नेक में बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं पूरे नेक पर ये डिज़ाइन। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये हमारा फाइनल लुक है। ये देखिए मैंने पूरा इसमें मोती लगा दिया है। तो ये देखिए कितना अच्छा ये लुक आया है हमारा डिज़ाइन का। तो ये देखिए ये लटकन जो है उसे ज़रूर चेकआउट करिएगा, मैं लिंक दे दूँगी। और फ्रेंड्स अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और मेरे चैनल पे जाके देखें, मैंने बहुत सारे ब्लाउज़ के डिज़ाइन कटिंग और स्टिचिंग step by step बताए हैं, उसे आप ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। Thanks for watching.